जय श्री कृष्ण। कर्मकांड, पूजा मंत्र, स्तोत्र, व्रत कथा एवं सनातन धर्म से जुड़ी जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और ताज़ा अपडेट पाने के लिए घंटी की निशान को भी दबाएं।
जय श्री कृष्णा। प्रिय दर्शकों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ सर्वदेव पूजन मंत्र। इन मंत्रों के द्वारा आप किसी भी देवता की, किसी भी देवी की आप पूजा कर सकते हैं विधि विधान से। तो चलिए शुरू करते हैं, पूरी वीडियो देखिएगा, पूरी जानकारी मैं बताने वाला हूं। और कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्णा जरूर लिखिएगा, अथवा आपकी कोई शंका हो, कोई प्रश्न हो, आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर उसका समाधान करूंगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो सबसे पहले कोई भी अनुष्ठान करते हैं तो पवित्रीकरण होता है। तो पवित्रीकरण करने के लिए ये मंत्र आपके सामने, इसको इस प्रकार बोलना है। ओम अपवित्रः पवित्रो वा सर्वावस्थां गतोपि वा यः स्मरेत् पुंडरीकाक्षं सबाह्यभ्यंतर शुचिः। इस प्रकार बाएं हाथ में जल लेकर के दाएं हाथ से अपने ऊपर छिड़कना चाहिए। उसके बाद में आचमन किया जाता है, तो 3 बार आचमन करें। ये मंत्र बोलते हुए दाहिने हाथ में जल लेकर के, चम्मच से जल नहीं पीना चाहिए, हाथ में लेकर के जल पीना है। ओम केशवाय नमः, ओम माधवाय नमः, ओम नारायणाय नमः। उसके बाद हाथ धो लेने चाहिए। उसके बाद में आसन शुद्धि करना होता है। तो पहले विनियोग करना है। विनियोग का मतलब हाथ में या आचमनी में या चम्मच में जल लेकर के इस मंत्र को बोलना चाहिए। एक तरह का संकल्प होता है। पृथ्वीति मंत्रस्य मेरुपृष्ठ ऋषिः सुतलं छन्दः कूर्मो देवता आसने विनियोगः। विनियोग छोड़ देना चाहिए। फिर हाथ में जल लेकर के आसन के चारों दिशाओं में छोड़ना चाहिए। ये मंत्र बोल करके पृथ्वी त्वया धृता लोका देवी त्वं विष्णुना धृता त्वं च धारय मां देवी पवित्रम कुरु चासनम। इस प्रकार छोड़ करके फिर आपको शिखा जो होती है उसका बांधना चाहिए। ये मंत्र है चिदरूपिणी महामाये दिव्य तेजः समन्विते तिष्ठ देवी शिखा मध्ये तेजो वृद्धिम कुरुष्व में। हाथ धोने के बाद में हाथ में पुष्प चावल लेकर के swasti vachan का पाठ करना चाहिए। तो swasti vachan तो बहुत बड़ा है, तो उसकी वीडियो मैं नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से आप पूरा swasti vachan देख सकते हैं। swasti vachan देखने के बाद में, करने के बाद में आपको सबसे पहले जिस पात्र में जल रखा हुआ, कर्म पात्र जिसको बोलते हैं, उसका पूजन करना चाहिए। तो उसके अंदर पुष्प और चावल डालना चाहिए। ये मंत्र बोल करके गंगे च यमुने चैव गोदावरी सरस्वती नर्मदे सिंधु कावेरी जलेस्मिन् सन्निधिं कुरु।
ओम अपाम पतये वरुणाय नमः सर्वोपचारार्थे गंधाक्षत पुष्पाणि समर्पयामि नमस्करोमि। इस प्रकार कर्म पात्र का पूजन करने के बाद में फिर धरती माता का पूजन किया जाता है। तो धरती माता का पूजन इस प्रकार करें। पृथ्वी त्वया धृता लोका देवी त्वं विष्णुना धृता त्वं च धारय मां देवी पवित्रं कुरु चासनम। ओम आधार शक्तये नमः, आधार शक्तये पृथिव्यै नमः, कमलासनायै नमः। इस प्रकार पृथ्वी का पूजन करें। फिर दीपक जो जला हुआ है उसका पूजन करना चाहिए। भो दीप देव रूपस्त्वं कर्म साक्षी विघ्नकृत यावत् कर्म समाप्ति स्यात् तावत् त्वं सुस्थिरो भव। दीपक के पास में गंध अक्षत पुष्प छोड़ दीजिए। इसके बाद में शंख का पूजन करना चाहिए। तो शंख का पूजन करने के लिए इस मंत्र को बोलना चाहिए। त्वं पुरा सागरोत्पन्नो विष्णुना विधृतः करे निर्मित सर्वदेवैश्च पांचजन्य नमोस्तुते। ओम भूर्भुवः स्वः शंखस्थदेवाय नमः। इसके बाद में जो घंटा होता है, गरुड़ जी का प्रतीक होता है, उनका पूजन करना चाहिए ये मंत्र बोल करके। आगमार्थम तु देवानां गमनार्थम च रक्षसां कुरु घंटे वरम नादम देवतास्थान सन्निधौ। ओम भूर्भुवः स्वः घंटा स्थिताय गरुड़ाय नमः। इसके बाद में आपको संकल्प लेना चाहिए। तो संकल्प की वीडियो, संकल्प की वीडियो भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उसके बाद में आप जो भी देवी देवता का पूजन करना चाहते हैं, तो किसी भी देवी देवता का पूजन होता है तो ये मंत्र सभी उन देवताओं के लिए आप बोल सकते हैं। तो सबसे पहले कोई भी देवता होता है उसका ध्यान किया जाता है, तो जिस देवता का आप पूजा करें उनका ध्यान करना चाहिए। उसके बाद में आपको उस देवता को चार बार जल छोड़ना चाहिए, क्योंकि पाद्य, अर्घ्य, आचमनीय और स्नान, ये चार प्रकार के जल जो है उस देवता पर या उनके निमित्त किसी पात्र में छोड़ देना चाहिए। उसके बाद में दूध से स्नान कराने का मंत्र इस प्रकार है। कोई भी देवता हो, अगर फोटो है तो उसके स्नान न कराएं, उसके निमित्त किसी पात्र में जल दूध छोड़ दें और ये मंत्र बोलें। कामधेनु समुद्भूतम सर्वेषां जीवनम परम पावनम यज्ञ हेतुश्च पयस्नानार्थमर्पितम। इसके बाद उसे शुद्ध उन देवताओं को ऊपर फिर शुद्ध जल चढ़ाना चाहिए। फिर दही जो होता है उससे स्नान कराना चाहिए। पयसस्तु समुद्भूतम मधुरामलम शशिप्रभम दध्यानीतम मया देव स्नानार्थम प्रतिगृह्यताम। देखिए कोई भी देवता हो, जैसे गणेश जी है तो ऐसे बोलना है, ओम भूर्भुवः स्वः श्री गणेश अंबिकाभ्याम नमः दधि स्नानम समर्पयामि।
और भोले बाबा हैं, ओम भूर्भुवः स्व भगवते शाम्ब सदा शिवाय नमः दधि स्नानम समर्पयामि। जो भी देवता हो इस जगह पर उस देवता का नाम लेकर के इस प्रकार आपको स्नान कराना है। उसके बाद घी से स्नान कराएं इस मंत्र को बोल करके, नवनीत समुत्पन्नम सर्वसंतोषकारकम घृतम तुभ्यं प्रदास्यामि स्नानार्थम प्रतिगृह्यताम। इसके बाद में शहद से स्नान कराएं ये मंत्र बोल करके, पुष्परेणु समुद्भूतम सुस्वादु मधुरम मधु तेज पुष्टिकरम दिव्यम स्नानार्थम प्रतिगृह्यताम। इसके बाद में आप शक्कर जो होती है उससे स्नान कराइए। इक्षुरस समुद्भूताम शर्कराम पुष्टिदाम शुभाम मलापहारिकाम दिव्याम स्नानार्थम प्रतिगृह्यताम। इसके बाद में पंचामृत से स्नान कराएं। पंचामृतम मया नीतम पयोदधिघृतम मधु शर्करया समायुक्तम स्नानार्थम प्रतिगृह्यताम। पंचामृत से स्नान कराइए। उसके बाद में चंदन मिश्रित जल जो होता है उससे स्नान कराइए ये मंत्र बोल करके, मलयाचल समुद्भूत चंदनेन विनिश्रितम इदम गंधोदक स्नानम कुंकुमाक्तम च गृह्यताम। इसके बाद से, इसके बाद में शुद्ध जल से स्नान कराएं। गंगा च यमुना चैव गोदावरी सरस्वती नर्मदा सिंधु कावेरी स्नानार्थम प्रतिगृह्यताम। इसके बाद में उन देवता को अच्छी तरह से स्नान कराने के बाद में वस्त्र पहनाना चाहिए। वस्त्र देवी है तो साड़ी पहनाएं, देवता है तो धोती जो होती है वो पहनाएं। अगर वो भी नहीं है तो उसके अभाव में आप रक्त सूत्र जो होता है, मोली कलावा जो होती है, वो भी भगवान को भाव से पहना सकते हैं। ये मंत्र बोल करके शीतवातोष्ण संत्राणम लज्जाया रक्षणम परम देहालंकरणम वस्त्र मतः शांतिम प्रयच्छ में। उसके बाद में उपवस्त्र जो होता है वो भी आपको भगवान को पहनाना चाहिए मंत्र बोल करके। यस्या भावे न शास्त्रोक्तम कर्म किंचिन्न सिद्ध्यति उपवस्त्रम प्रयच्छामि सर्वकर्मोपकारकम। इसके बाद में देवता हैं तो यज्ञोपवीत पहनाएं इस मंत्र को बोल करके। नवबिस्तंतुभिर्युक्तम त्रिगुणम देवतामयम उपवीतम मया दत्तम गृहाण परमेश्वर। इसके बाद में चंदन लगाएं। चंदन लगाने का मंत्र इस प्रकार है। श्रीखंडम चंदनम दिव्यम गंधाढ्यम सुमनोहरम विलेपनम सुरश्रेष्ठ चंदनम प्रतिगृह्यताम। इसके बाद में देवता पर चावल चढ़ाएं ये मंत्र बोल करके। अक्षताश्च सुरश्रेष्ठ कुंकुमाक्ताः सुशोभिताः मया निवेदिता भक्त्या गृहाण परमेश्वर।
इसके बाद में भगवान को पुष्पमाला जो होती है वो पहनाएं ये मंत्र बोल करके। माल्यादीनि सुगंधीनि मालत्यादीनि वै प्रभो मया हृतानि पुष्पाणि पूजार्थं प्रतिगृह्यताम। इसके बाद में दूब जो होती है देवी को छोड़ करके सभी देवताओं के ऊपर दूब चढ़ानी चाहिए, ये मंत्र बोल करके। दुर्वान कुरान सुहरितान मितान मंगल प्रदान आनीतास्तव पूजार्थम गृहाण गणनायक। इसके बाद में आप जो बिल्वपत्र होता है वो चढ़ाना चाहिए। बिल्वपत्र चढ़ाने के बाद में सिंदूर भगवान के ऊपर चढ़ाएं। सिंदूरम शोभनम रक्तम सौभाग्यम सुखवर्धनम शुभदम कामदम चैव सिंदूरम प्रतिगृह्यताम। इसके बाद में अबीर और गुलाल जो होता है वो भगवान के ऊपर चढ़ाना चाहिए। अबीरम च गुलालम च हरिद्रादि समन्वितम नाना परिमलम द्रव्यम गृहाण परमेश्वर। इसके बाद में सुगंधित द्रव्य जो होता है, इत्र जो होती है, सेंट जो होती है, वो भगवान के ऊपर छिड़कना चाहिए। दिव्य गंध समायुक्तम मला महापरिमलाद्भुतम गंध द्रव्यमिदं भक्त्या दत्तम वै प्रतिगृह्यताम। <clears throat> इसके बाद में देवता को धूप जो होता है वो दिखाना चाहिए। वनस्पति रसोद्भूतो गंधाढ्यो गंध उत्तम आग्रेह सर्वदेवानां धूपो यम प्रतिगृह्यताम। इसके बाद में आप दीपक भगवान को दिखाइए ये मंत्र बोल करके। साज्यम च वर्ति संयुक्तम वहनिना योजितम मया दीपम गृहाण देवेश त्रैलोक्यतिमिरापहम। इसके बाद में हाथ धो करके भगवान को भोग लगाना चाहिए। भोग लगाने का मंत्र इस प्रकार है। शर्करा खंड खाद्यानि दधि क्षीर घृतानि च आहारम भक्ष्य भोज्यम च नैवेद्यम प्रतिगृह्यताम। इसके बाद में भगवान को ऋतुफल जो होता है वो भगवान के ऊपर चढ़ाना चाहिए। इदं फलम मया देव स्थापितं पुरतस्तव तेन मे सफला वाप्तिर भवेत् जन्मनि जन्मनि। इसके बाद में भगवान के ऊपर तांबूल जो होता है, तांबूल पत्र जो होता है वो भगवान को पहना, भगवान को खिलाने के लिए पान, सुपारी, लौंग, इलायची जो भगवान को देना चाहिए। पूगी फलम महद्दिव्यम नागवल्ली दलैर्युतम एलादिचूर्ण संयुक्तम तांबूलम प्रतिगृह्यताम। इसके बाद में भगवान को दक्षिणा जो होती है अपने श्रद्धा के अनुसार द्रव्य दक्षिणा देनी चाहिए। ये मंत्र बोल करके हिरण्यगर्भगर्भस्थम हेम बीजम विभावशो अनंत पुण्य फलद मतः शांतिं प्रयच्छ मे।
इसके बाद में भगवान की आरती करनी चाहिए। आरती करने के बाद में भगवान की क्षमा याचना करनी चाहिए। इस मंत्र को बोल करके मंत्रहीनम क्रियाहीनम भक्तिहीनम जनार्दन यत पूजितं मया देव परिपूर्णं तदस्तु मे। आवाहनं न जानामि न जानामि विसर्जनं पूजां चैव न जानामि क्षमस्व परमेश्वर। अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम तस्मात् कारुण्य भावेन रक्ष मां परमेश्वर। इस प्रकार प्रार्थना करनी चाहिए। तो ये थी वीडियो। कैसी लगी वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इन वीडियो इन मंत्रों के द्वारा आप किसी भी देवता की उपासना कर सकते हैं। आप कुछ सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल के इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं, मैं ज़रूर उसका समाधान करूंगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।